पिछले वीडियो में हमने पुश बटन को यूज़ करके इनपुट दिया था। अब हम Serial Monitor को यूज़ करके इनपुट देंगे। तो चलो कोडिंग की ओर। हम पहले के सारे कोड्स डिलीट कर देते हैं। एलईडी को 13 पिन के साथ कनेक्ट कर रखा है। तो चलो वॉइड लूप की ओर। वाइड लूप लगाएंगे and serial dot available function को लगाकर चेक करेंगे कि सीरियल के बफर में कोई वैल्यू है क्या नहीं। इसके बारे में मैंने आपको स्विच केस जब एक्सप्लेन करा था उस वीडियो में सब कुछ बताया था। तो अगर आपको डाउट है तो आप फिर से उस वीडियो को रेफर कर सकते हो सीरियल डॉट अवेलेबल के बारे में। अब मैं एक वेरिएबल डिक्लेयर कर रहा हूँ, कैरेक्टर वेरिएबल है, तो कैर डी डिक्लेयर कर दिया। अब डी जो होगी वो सीरियल डॉट रीड करेगी। सीरियल डॉट रीड के बारे में मैंने बताया था आपको, तो हम उस स्टोर्ड वैल्यू को रीड कराएंगे। तो D equals to serial dot read function use करें एंड सेमी कॉलन। तो चलो ठीक है, अब हम if use करेंगे, if else का यूज़ करेंगे। अगर अब हम लिखेंगे if D equals to equals to A, single quotes में हम ए लिख देंगे। अगर ए आई वैल्यू, तब हम इस इफ़ के अंदर लिखेंगे ब्रैकेट लगाकर कि एलईडी ब्लिंक करें। तो फिर जो हम क्या करेंगे, इसमें एक ब्रैकेट लगा देता हूँ मैं। एंड अब मैं इसमें लिखूँगा डिजिटल राइट एंड ब्रैकेट में थर्टीन कोमा हाई, तो उसके बाद bracket close semicolon, then delay 500 milli seconds का डिले दे दूंगा। Then again मैं डिजिटल राइट थर्टीन कोमा लो लिखूंगा। ये बिल्कुल सेम वो ब्लिंक वाला जो कोडिंग है, उसके बाद मैं फिर से डिले डालकर 500 मिली सेकेंड क्लोज। उसके बाद अब इफ़ का मैंने कर दिया, अब एल्स लिखूंगा। अगर कोई और बटन प्रेस हुई, ए के अलावा कुछ और प्रेस हुआ, तो हमेशा एलईडी ऑफ रहनी चाहिए। तो थर्टीन कोमा लो कर दूंगा, digital write thirteen comma low. Okay, तो ये पूरा कोडिंग हमारा हो चुका है। इसमें बस इतना ही लिखा हुआ है कि अगर सीरियल डॉट रीड ए हुआ तो फिर ब्लिंक करे, अगर कुछ और हुआ तो कुछ भी कोई चेंज नहीं होनी चाहिए एलईडी में। तो चलो अपलोड करके देखते हैं। तो चलो Serial Monitor खोलते हैं। अब Serial Monitor मैंने ए दिया तो देख सकते हो एलईडी जल रही है। मैं फिर से ए लिखूँगा तो एलईडी जलेगी। अब कोडिंग में थोड़ा और चेंजेस करते हैं। अब मैं चाहता हूँ कि बी लिखे तो दो बारी ब्लिंक होए, तो हम एल्स if लगा देंगे यहाँ पर। याद होगा आपको एल्स if हमने करा था, एल्स if. अब मैं ब्रैकेट में लिखूँगा D equals to equals to single quote में बी। अगर बी वैल्यू हुई तो मैं चाहता हूँ कि डब दो बारी ब्लिंक हो जाए, तो मैं इसको हाई कर देता हूँ यहाँ पर और फिर यहाँ पर डिले दे देता हूँ। यहाँ पे मैंने 500 मिली सेकेंड्स का डिले दे दिया है। अब डिजिटल राइट थर्टीन कोमा लो लिख दूंगा मैं, ब्लिंक कराना इसलिए। तो फिर से डिले 500 मिली सेकेंड्स। अब मुझे दो बारी ब्लिंक कराना है तो इसको मैं कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पर। तो चलो ठीक है, अब दो बारी ब्लिंक हो जाएगा। तो चलो अपलोड करते हैं एंड अब मैं Serial Monitor खोलता हूँ।
अब मैं यहाँ पर वैल्यूज़ दूंगा। अब चलो इनपुट वैल्यू देता हूँ मैं ए। तो जैसे ही मैंने ए दिया आप देख सकते हो एलईडी एक बार ही चली। अब मैं इनपुट वैल्यू दूंगा बी, तो बी दिया तो आप देख सकते हो एलईडी दो बारी चलेगी। तो चलो अब हम ऐसी कोई कोडिंग करते हैं कि अगली कोई मैंने वैल्यू डाली समझ लो सी, तो सी डालते ही एलईडी फास्टली छः बारी ब्लिंक कर दे, ऐसे कोई कोडिंग करते हैं। तो मैंने क्या करा, एल्स if लगाऊंगा फिर से सबसे नीचे, तो डी ले लूँगा, सिंगल कोट में सी ले लूँगा, D equals to equals to single quotes में सी ब्रैकेट क्लोज एंड अब एल्स if का मैं करली ब्रैकेट में लिखूँगा, इसका कोड लिखूँगा। ये मेरे को छः बारी करवाना तो मैं बार बार छः बारी में डिजिटल राइट डिजिटल राइट नहीं लिख सकता, तो मैं इसलिए मैं, मैं फोर लूप यूज़ करूँगा। तो मैंने क्या करा, फोर लूप में एक आई वेरिएबल को इनिशियलाइज़ कर दूंगा, इंट आई ले लूँगा एंड ज़ीरो से चलेगा वो, ज़ीरो से शुरू होगा एंड मेरे को छः बारी ब्लिंक कराना, तो I should be less than six, okay. तो I is less than six, then colon and then I plus plus increment. ये आपको पता होगा, आपको अब तक तो पता चल ही गया होगा कि फोर लूप कैसे लिखते हैं। अब इसके ब्रैकेट में मैं लिख दूंगा डिजिटल राइट, वही पूरा जो ब्लिंक कराने वाला जो कोडिंग था वो मैंने पूरा पेस्ट कर दिया। Digital write thirteen comma high, delay fifty दे दिया and then digital write thirteen comma low and delay इधर भी फिफ्टी दे दिया। जल्दी जल्दी करना है इसलिए मैंने डिले कम दे दिया, ठीक है, ताकि जल्दी जल्दी ब्लिंक करें। तो चलो अब हम Serial Monitor खोलते हैं, पहले अपलोड कर दिया, अब Serial Monitor खोलते हैं। चलो अब मैं सीरियल इनपुट दूंगा। सबसे पहले सी दिया तो आप देख सकते हो फास्टली ब्लिंक कर रहा है, फिर से सी दिया। अब मैं ए दूंगा तो एक बार ही ब्लिंक करा। अब मैं बी देता हूँ तो दो बार ही ब्लिंक होगा, आप देख सकते हो। तो चलो मैं फिर से सी देता हूँ, फास्टली ब्लिंक होगा। तो चलो इस वीडियो में हमने देखा कि कैसे Serial Monitor के साथ आर्डिनो में इनपुट देते हैं।